हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है गरीब। पूनम की विवाहित ननद रिंकी मायके आई हुई थी। दोनों एक साथ बैठकर स्वेटर का कोई नया डिजाइन बनाने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि रिंकी मां बनने वाली थी। कुछ ही दिनों में उसकी डिलीवरी होने वाली थी, तो नन्हे मेहमान के लिए दोनों मिलकर छोटे छोटे ऊनी कपड़े बना रही थी। जब से पूनम की ननद मायके आई हुई थी, तब से पूनम उसकी देखभाल में व्यस्त हो गई थी। कभी वह उसे बादाम वाला दूध बनाकर देती थी, कभी फल काट कर देती थी, कभी दोनों साथ में टहलने के लिए निकल जाती थीं। डॉक्टर के पास भी दोनों साथ में ही जाती थीं। पूनम जानती थी कि ऐसे समय पर एक औरत को भावनात्मक और आंतरिक रूप से कितने सपोर्ट की ज़रूरत होती है, इसलिए वो हर तरह से अपनी ननद का ध्यान रखने की कोशिश कर रही थी। बहू सब कुछ संभाल ही रही थी तो रिंकी की मां रजनी जी बेटी की तरफ से निश्चिंत हो गई थी, लेकिन फिर भी बहू के किए हुए कार्यों की वह कभी सराहना नहीं करती थी। उन्हें लगता था कि बहू सारे काम बस इसलिए करती है, रजनी जी का परिवार अमीर है और बहू ने ज़िंदगी में कभी इतने ऐशो आराम देखे नहीं हैं, इसलिए वो हमेशा उनसे दबकर रहती है और सिर झुकाकर हर काम करती है। लेकिन पूनम को धन दौलत का कोई लालच नहीं था, वह तो हर कार्य अपना फर्ज समझकर करती थी। और रिंकी के साथ तो उसका इतना प्यारा रिश्ता बन चुका था कि वह बिना कुछ सोचे समझे हर हालत में उसके लिए एक पैर पर खड़ी रहती थी। हालांकि कभी कभी सास की बातें उसे चुभ जाती थीं और वो सोचती थी कि मैं रुपये पैसे की लालची थोड़ी ना हूँ जो हर काम रुपये पैसे के लालच में कर रही हूँ। वैसे भी पूनम ससुराल में काम कर रही थी तो थोड़ी ना उसे कोई रुपये पैसे दे रहा था। अब उसके ससुर जी ने उसे अपने बेटे के लिए पसंद कर लिया और रिश्ता अच्छा था तो पूनम के माता पिता भी इस रिश्ते के लिए तैयार हो गए। तो बीच में यह रुपये पैसे वाली बात आई कहाँ से? ना तो विवाह में कोई लेन देन हुआ था, ना ही रुपये पैसे की कोई बात हुई थी। बस सभी को एक दूसरे का परिवार अच्छा लगा था। लेकिन पूनम की सास को बात को आगे बढ़ाना था और वह हमेशा बहू और उसके मायके वालों को कुछ नहीं समझती थी। एक दिन ननद भाभी दोनों एक साथ बैठी हुई थी कि तभी पूनम की सास रजनी जी ने उसे आवाज़ लगाते हुए कहा, अरे बहू, सारा दिन कमरे में आराम ही करती रहोगी, थोड़ा मेरे पास आओ। मेरे सिर में दर्द हो रहा है। पूनम अपनी ननद से बोली, दीदी आप बैठो, मैं मम्मी जी के पास से आती हूँ। इतना कहकर वह अपनी सास के कमरे में गई और तेल लेकर अपनी सास के सिर में तेल की मालिश करने लगी। रजनी जी ने गुस्से में कहा, अरे तेल जरा ढंग से लगाओ, तुम्हारे मायके में तेल नहीं मिलता होगा, लेकिन यहाँ पर तेल की कमी नहीं है। यह बात सुनकर पूनम का चेहरा उतर गया। वह भले ही कितना भी अच्छा काम कर ले, लेकिन हर बात में उसके मायके वालों के बारे में उसकी सास कुछ ना कुछ सुना ही देती थी।
अब वैसे तो उसके मायके में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी, लेकिन उसका घर थोड़ा छोटा था और यहाँ ससुराल में बहुत बड़ा घर था। तो बस इसी बात को लेकर उसकी सास हमेशा उसके मायके वालों को नीचा दिखाने की कोशिश करती रहती थी। कभी भी उसके मम्मी पापा या भाई बहन घंटे भर के लिए भी उसके घर आते थे तो पूनम की सास हमेशा उसे सुनाने लगती थी कि तुम्हारे माता पिता को अपने छोटे से घर में अच्छा नहीं लगता होगा, इसलिए बार बार यहाँ पर मुँह उठाकर चले आते हैं। अब पूनम इन सब बातों को दिल से नहीं लगाती थी, क्योंकि शादी की पहली रात ही उसके पति ने उसे समझा दिया था कि माँ की ज़ुबान ज़रा कड़वी है, लेकिन वह दिल की बहुत अच्छी है। मगर पूनम देखती थी कि सास की सारी कड़वाहट बस उसके मायके वालों के लिए ही निकलती थी, बाकी समय वह घर के दूसरे सदस्यों से बहुत ही अच्छा व्यवहार करती थी। पूनम ने अपनी सास के सिर में तेल की मालिश कर दी थी और वह हाथ धोने के लिए कमरे से निकल कर आई। तब रजनी जी ने घर की नौकरानी प्रिया को आवाज़ लगाते हुए कहा, अरे प्रिया, जरा यहाँ तो आना। प्रिया हाथ पोंछते हुए रसोई से बाहर आई। वह दोपहर के खाने के बाद वाले बर्तन साफ कर रही थी। रजनी जी कहने लगी, देखो जरा मेरे लिए एक कड़क अदरक वाली चाय बनाकर ले आओ, मेरे सिर में दर्द हो रहा है। प्रिया कहने लगी, ठीक है, मैं उसमें लौंग और तुलसी के पत्ते भी डाल देती हूँ तो फिर दर्द जड़ से गायब हो जाएगा। इधर पूनम हाथ धोकर जैसे ही बाथरूम से बाहर निकली तो पूनम के फ़ोन की घंटी बजी। उसकी माँ का फ़ोन था। उसने फ़ोन उठाया तो उसकी माँ कहने लगी, बेटा तूने जो साड़ी मंगवाई थी ना, वह साड़ी मिल गई है। आज शाम को मैं वो साड़ी लेकर तेरे पापा के साथ तेरे घर आ रही हूँ। ज़रा माता जी के मंदिर भी जाना है मुझे, फिर वहाँ से दर्शन करके घर वापस चली जाऊँगी। पूनम कहने लगी, माँ ज़रा जल्दी आ जाना तो मैं भी आपके साथ मंदिर चली जाऊँगी। शाम को मंदिर में आरती होती है तो बड़ा आनंद आता है। उसकी माँ ने कहा, ठीक है बेटा, मैं समय से थोड़ा पहले ही आ जाऊँगी। उसके बाद पूनम अपनी ननद के पास गई और कहने लगी, दीदी आपने जो साड़ी पसंद की थी वैसी साड़ी माँ को मिल गई है और आज शाम को आपकी साड़ी आ जाएगी। यह सुनकर उसकी ननद बड़ी खुश हो गई। फिर पूनम बाहर आई और प्रिया को आवाज़ लगाते हुए बोली, प्रिया आज शाम को मम्मी पापा घर आ रही हैं तो चाय नाश्ते की तैयारी कर लेना। प्रिया ने मुस्कुराते हुए सहमति में सिर हिलाया और बाकी का काम निपटाने के लिए रसोई में चली गई। थोड़ी देर पहले रजनी जी ने प्रिया को चाय बनाने के लिए कहा था तो रसोई में जाकर चाय बना रही थी। तभी रजनी जी ने यह बात सुन ली कि पूनम के माता पिता घर आने वाले हैं तो वह थोड़ा चिढ़ गई। वैसे भी उन्हें बहू के मायके वालों का घर आना ज़्यादा पसंद नहीं आता था। वह तुरंत ही रसोई में गई। उन्होंने देखा कि प्रिया चाय बनाकर चाय पत्ती फेंकने ही वाली थी तो वह उसे रोकते हुए कहने लगी, अरे प्रिया, चाय छान कर चाय पत्ती फेंकना मत।
आज बहू के मम्मी पापा आ रहे हैं तो उनके लिए इसी चाय पत्ती की चाय बना लेना। बहू के मायके वाले खाने पीने के बहाने चले आते हैं। बहू ने गलती से ये बात सुन ली। फिर वह तुरंत ही रसोई में आई और कहने लगी, मम्मी जी, यह मैं क्या सुन रही हूँ? आप यूज की हुई चाय पत्ती दोबारा यूज करना चाहती हैं। मुझे तो शुरुआत से ही आप सुनाती आ रही हैं कि तुम्हारे मायके वाले गरीब हैं और हम लोग अमीर हैं, तो आज आपकी अमीरी कहाँ गई? मुझे नहीं पता था कि आपकी सोच इतनी गरीब है कि आप मेरे मायके वालों के लिए यूज की हुई चाय पत्ती की चाय बनाने के लिए कहेंगी। मेरे मम्मी पापा यहाँ पर कोई चाय पीने के लिए नहीं आ रहे। रिंकी को मेरी एक साड़ी पसंद आ गई थी और उसे उसी पैटर्न में नीले रंग की साड़ी चाहिए थी, तो वही साड़ी मेरी मम्मी लेकर आ रही हैं। अगर आप कहेंगी तो मैं वो साड़ी बाहर से ही लेकर उन्हें दरवाजे से ही लौटा दूंगी। आपको उनके बारे में इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है। मेरे मायके में खाने पीने की कोई कमी नहीं है। जो वह यहाँ पर यह बेकार की चाय पत्ती की चाय पीने के लिए आएंगे। खुद को अमीर समझते समझते आपकी सोच कितनी गरीब हो गई है, यह आप समझ ही नहीं पाई। इतना कहकर वह गुस्से में तमकते हुए वहाँ से चली गई। तभी रिंकी रसोई में आ गई और कहने लगी, माँ, यह आपने क्या किया? भाभी कितनी अच्छी हैं, मेरे एक बार कहने पर ही उन्होंने अपनी माँ को फ़ोन करके साड़ी लाने के लिए कह दिया तो देने आ रही हैं। और आप ये क्या कह रही थी कि यहाँ खाने पीने के बहाने आती हैं। आप खुद एक बेटी की माँ हैं, फिर भी आपने किसी और की बेटी का दिल दुखाया है। यह बिल्कुल भी सही बात नहीं है माँ। इतना कहकर वह भी दुखी मन से रसोई से बाहर चली गई। तो अब प्रिया भी रजनी जी का मुंह देखने लगी। रजनी जी ने धीरे से कहा, चाय पत्ती फेंक दे प्रिया, यह चाय पत्ती दोबारा यूज नहीं होगी। इतना कहकर वह अपने कमरे में चली गईं। जब पूनम के मम्मी पापा घर आए तो प्रिया ने बढ़िया सी कड़क अदरक और इलायची वाली चाय बनाई। रिंकी ने खुद अपने हाथों से ब्रेड के पकौड़े और धनिया पुदीना की चटनी बनाई। सबने साथ बैठकर चाय नाश्ता किया। थोड़ी देर के बाद रजनी जी भी वहां पर आकर सबके साथ बैठकर बातचीत कर रही थी। हालांकि उन्हें बहू के सामने आने में थोड़ी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी, लेकिन फिर भी वह माहौल को सहज बनाने की कोशिश कर रही थी। वैसे तो पूनम अपनी सास से थोड़ा नाराज़ थी, लेकिन जब उसने बाहर जाते हुए रिंकी की बातें सुनी थी तो उसे लगा कि कम से कम उसकी ननद तो समझदार है। और अब बेटी के कहने पर जब माँ के व्यवहार में थोड़ा सा परिवर्तन दिखाई दे रहा था तब वह भी सामान्य व्यवहार करने की कोशिश ही कर रही थी। वैसे तो छोटी मोटी नोक झोंक तो लगी रहती है, लेकिन यदि इंसान समय रहते संभल जाए तो उसके साथ पुरानी कड़वाहट को भुला देना ही उचित होता है। इसलिए पूनम ने अपनी सास को कुछ नहीं कहा और बात को आगे नहीं बढ़ाया। तो धीरे धीरे उसकी सास भी उस दिन की बहस को भुलाकर सामान्य होने की कोशिश करने लगी थी। और बेटी ने जब उन्हें समझाया कि उनके साथ ऐसा होगा तो उन्हें कैसा लगेगा, तब से वह थोड़ी नरम पड़ गई थी। बात बात में उसके मायके वालों को लेकर कुछ भी बोलना उन्होंने बंद कर दिया था और पूनम के लिए इतना ही काफ़ी था। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।